नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं आप सभी को class 12 psychology का प्रैक्टिकल लिखना बताऊंगा। ये बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि प्रैक्टिकल कैसे लिखेंगे, तो इस वीडियो में आपको बिल्कुल आसानी से समझा दूंगा आप प्रैक्टिकल कैसे लिखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में अपने उन दोस्तों के पास शेयर भी जरूर करें जो अगले साल बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं और उसको भी प्रैक्टिकल लिखना है साइकोलॉजी के, तो उसके पास शेयर भी जरूर करें। तो देखिए, सबसे पहले इस वीडियो को आप अच्छे से देखिए, चाहे आपको पास कोई भी प्रकाशन का प्रैक्टिकल की कॉपी है, समझ गए, कोई भी प्रकाशन का प्रैक्टिकल की कॉपी है फिर भी आप देख सकते हैं और आप अच्छे से समझ जाइएगा, क्योंकि मेरा मकसद ये नहीं रहेगा कि अगर मेरे पास एक प्रकाशन है तो आप उसी प्रकाशन में बनाइए, नहीं, आप कोई भी प्रकाशन में बना सकते हैं। और लास्ट में मैं एक और बात बताऊंगा जिसके तहत आपको नहीं समझ में आएगा फिर भी आप लिख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि प्रैक्टिकल लिखना कैसे है साइकोलॉजी का। तो देखिए, आपको पास तो कहीं भी बुक स्टोर पे जाना है और वहाँ से आपको जो प्रैक्टिकल का नोटबुक है वो खरीद लेना है, चाहे वो कोई भी प्रकाशन हो, समझ गए। और उसके साथ एक बुक होता है जो प्रैक्टिकल का होता है, वो फ्री में देता है, उसके आपको पैसा नहीं पे करना होगा क्योंकि वो मुफ्त में दिया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले क्या करना है, इसको आपको फर्स्ट पृष्ठ उल्टाइएगा तो इसमें सर्टिफिकेट होगा। क्या होगा? सर्टिफिकेट। सर्टिफिकेट में आपको कुछ चीज़ लिखना है और कुछ छोड़ देना है, जो टीचर के काम है वो टीचर खुद लिख लेंगे, समझ गए। जैसे इसमें इम्पोर्टेंट क्या है, आपको नेम लिख देना है, क्लास लिख देना है, रोल नंबर नहीं लिखना है क्योंकि अभी आपको पास रोल नंबर नहीं होगा, इंस्टीट्यूशन नेम लिख देना है, यानी जो भी कॉलेज में, में आप पढ़ रहे हैं उसका नाम लिख देना है, ठीक है। उसके बाद है this is certified to be bonafide work of the, ये भी आपको छोड़ देना है, समझ गए। यहाँ लिख देना है जिस ईयर आप एग्जाम देने वाले हैं उसमें लिख देना है 2022-23 साल भी दे रहे हैं उसका नाम लिख दीजिएगा, समझ गए। ये 20 है, 22 23 जो भी लिखना है लिख दीजिएगा। तो इसमें लिखना है out of dash in the subject, आपको जो सब्जेक्ट है साइकोलॉजी तो इसमें साइकोलॉजी लिख देना है। आपको मेन चीज़ इसमें भरना है name class, name class institution name लिखना है, बाकी आपको सब चीज़ छोड़ देना है, वो टीचर भर लेंगे, समझ गए। जहाँ प्रैक्टिकल की कॉपी आप जमा कीजिएगा। देखिए, इसमें टीचर इंचार्ज का सिग्नेचर चाहिए, इसमें एग्जामिनर का सिग्नेचर चाहिए, जो आपको प्रैक्टिकल का एग्जाम लेते हैं उनका सिग्नेचर चाहिए, और यहाँ प्रिंसिपल का सिग्नेचर चाहिए। तो ये सब आपको छोड़ देना है, समझ गए। इसमें आपको कुछ बात जो बताए है उसको सिर्फ लिख देना है। तो चलिए हम आपको आगे बताते हैं कि और कैसे लिखना है। तो देखिए, इसमें इंडेक्स है, इसमें फर्स्ट है name of the experiments, date of experiments, page number और date of date of submission और रिमार्क्स। तो देखिए, इसमें कुछ चीज़ आपको लिखना है, कुछ चीज़ छोड़ देना है। जैसे क्या लिखना है, अगर नेम ऑफ द एक्सपेरिमेंट्स में आपको तो ज़रूरी है लिखना, क्या लिखना है हम चलिए आपको बताते हैं। तो आपको पता होगा कि जब नोटबुक लीजिएगा उसके साथ आपको एक बुक मिल जाएगा, कोई भी प्रकाशन के लीजिएगा उसके साथ ज़रूर मिल जाएगा, समझ गए।
अब वीडियो को जरूर देखिए, आपके पास कोई भी प्रकाशन का बुक है ना, बिल्कुल आप अच्छे से लिख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और दिक्कत भी होगा तो मैं आपको लास्ट में ज़रूर बताऊंगा कि आपको उसके, उसके लिए भी आप क्या कर सकते हैं, समझ गए। तो इस तरीके से आपको बुक में जो सब्जेक्ट सूची है यानी विषय सूची है वह रहेगा, समझ गए। तो आपको क्या करना है, हाँ कुछ प्रैक्टिकल का जो बुक है उसमें आपको इस तरीके से रहेगा। कुछ प्रैक्टिकल के बुक में परियोजना संख्या एक, परियोजना संख्या दो इस तरह से रहेगा, और साथ में उसमें यह भी रहेगा कि परीक्षण संख्या एक, परीक्षण संख्या दो। तो आपको क्या करना है, उस दोनों में से मिला उला के आपको लिख लेना है, समझ गए। और अगर इस तरीके से रहे फिर भी आपको कैसे लिखना है, चलिए हम आपको ये भी बताते हैं। तो आपको क्या करना है, देखिए विषय सूची है तो फर्स्ट फर्स्ट है टेस्टिंग यानी परीक्षण। तो आप परीक्षण लिखिएगा। अगर मान लीजिए परीक्षण लिखिएगा तो आप फर्स्ट परीक्षण लिख रहे हैं, तो आपको क्या करना है, इस नेम ऑफ द एक्सपेरिमेंट्स में फर्स्ट में आपको परीक्षण लिखना है, समझ गए। क्या लिखना है, परीक्षण लिखना है। और डेट ऑफ एक्सपेरिमेंट्स, ये कब लिख रहे हैं उसका डेट लिखना है। और पेज नंबर, और पेज नंबर में क्या लिखना है चलिए हम आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए, जैसे आप लिखने के स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे फर्स्ट पेज है आपको इस तरीके से रहेगा। तो इसमें आपको लिखना है परियोजना संख्या, यानी जो एक्सपेरिमेंट लिखिएगा ना वो आपको लिखना है। अगर मान लीजिए आप फर्स्ट लिख रहे हैं तो आपको फर्स्ट इसमें देना है। और पेज नंबर आपको क्रम से लिखना है एक दो तीन चार पाँच छः जितना अटेगा। उसके बाद जो पेज रहेगा ना, इसके जो बैक वाला पेज रहेगा वो सादा रहेगा। तो सादा में आपको करना है क्या, जो भी परियोजना में अगर कोई चित्र है, कोई तालिका है, उसको आपको इस सादा में बना देना है। तो पेज नंबर एक दीजिएगा, फिर यहाँ दो लिखिएगा, फिर इसके बाद एक ब्लैंक पेज आएगा, इसको छोड़ दीजिएगा, इसमें जो भी फिगर होगा, तालिका होगा उसको बना लीजिएगा। फिर यहाँ पेज नंबर तीन लिखिएगा, यानी क्रम से लिखिएगा। और हाँ, एक्सपेरिमेंट नंबर में क्या लिखना है, अगर वन टू लिख रहे हैं। और एक बात और समझ जाइए, जैसे प्रैक्टिकल लिखिएगा ना तो आपको कुछ बात ध्यान में रखना है। आपको पेन क्या करना है, अलग अलग कलर के यूज करना है। जैसे मान लीजिए परीक्षण है तो इसको आप अलग कलर से लिखिएगा, जो हेडिंग लाइन होगा उसको अलग कलर से लिखिएगा, और बाकी जो आंसर होगा उसका वो अलग कलर से लिखिएगा। कोई भी आप अलग अलग पेन के यूज कर सकते हैं, समझ गए। तो कैसे लिखना है, पेन आप एक तरीके से नहीं लिखिएगा। अगर मान लीजिए बहुत सारे बच्चा मनोवैज्ञानिक परीक्षण ये भी ब्लैक पेन से लिख देगा यही, तो उसको पता नहीं चलेगा कि कौन टॉपिक है और कौन आंसर है। तो आपको क्या करना है, अलग अलग पेन के यूज करना है, यानी दो तरीके के पेन के यूज कर लीजिएगा, आसान रहेगा। अगर मान लीजिए इसको लिखना है मनोवैज्ञानिक परीक्षण ऊपर, तो आप टेस्टिंग लिख दीजिएगा, जो भी कलर से लिखना है। उसके बाद जो सेकेंड में मनोवैज्ञानिक परीक्षण, तो इसको मान लीजिए ब्लैक से लिख रहा है तो इसको आप ब्लू से लिख दीजिएगा, ताकि आपको अच्छे रहे और थोड़ा देखने में भी सुंदर लगे। और हाँ, हैंड राइटिंग जरूर बैठाइएगा। प्रैक्टिकल की कॉपी में आप हैंड राइटिंग कोशिश कीजिएगा बेहतर से बेहतर लिखें, समझ गए। और एक बात और बता देते, प्रैक्टिकल की कॉपी आप खुद अपने से, अगर आप स्टूडेंट हैं ना तो आप खुद अपने से लिखिएगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, अपने भाई के बहन के किसी को भी दे देते हैं लिखने के लिए, लेकिन लिखने, आप लिखने के काम खुद कीजिएगा, इसलिए कि आपको बहुत सारे चीज़ इसमें से समझ में आएगा उसी समय आप जब लिखते रहिएगा, समझ गए। और यह बोर्ड एग्जाम में भी आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा, तो इसीलिए आप खुद लिखिए, समझ गए। फर्स्ट लिखना है कैसे हम आपको बता दिए। और एक बात यहाँ समझ जाइए, अगर मान लीजिए आप फर्स्ट लिख लिए, लिख लिए, अगर आपको सेकेंड लिखने के नहीं मन है, ये बहुत बड़ा है, तो आपको मान लीजिए ये बुद्धि परीक्षण लिखना है, समझ गए, पचमा लिखना है, इसमें कौन नंबर है इससे आपको मतलब नहीं है, आप वहाँ क्रम से लिखिएगा। अगर मान लीजिए आप फर्स्ट लिख लिए हैं कोई, इसमें के कोई भी फर्स्ट में लिखे लिख लिए हैं, अगर सेकेंड लिखना है तो सेकेंड अगर मान लीजिए आपको लिखना है घर निर्माण परीक्षण, अगर आप दूसरा में ये लिख रहे हैं तो आप इसको यह नंबर आपको यहाँ, आपको यह नंबर नहीं देकर उसमें आपको जयमा नंबर आप लिख रहे हैं वह नंबर दीजिएगा, समझ। अगर मान लीजिए हम तीसरा लिख रहे हैं और तीसरा है चिंता मापनी, तो इसी तरीके से लिखना है। और हाँ, कोई भी प्रैक्टिकल का कॉपी रहे इसी तरीके से आप लिख सकते हैं। तो हम आपको बता दिए, जरूर समझ में आया होगा क्या क्या करना है, ठीक है। कोई भी लिखना है, जो भी मन हो वो लिखना है। और आप अगर फर्स्ट लिख रहे हैं तो आप वहाँ फर्स्ट दीजिएगा, लेकिन अगर आप यहाँ कोई भी रहे उससे मतलब नहीं है। अगर मान लीजिए सेकेंड लिख रहे हैं तो आपको यहाँ सेकेंड नंबर देना है, समझ गए। जैसे मान लीजिए फर्स्ट लिख लिए है परीक्षण, कोई भी लिखिए, अगर लिख लिया, अगर आपको सेकेंड दूसरा लिखना है तो दूसरा लिखना है। अगर मान लीजिए बुद्धि परीक्षण लिखना है, देखिए यहाँ पाँच में है, लेकिन उससे आपको मतलब नहीं है, आप कितने नंबर लिख रहे हो वो लिखना है। अगर मान लीजिए आप फर्स्ट लिख लिया, सेकेंड लिखना है तो आपको यहाँ सेकेंड देना है, सेकेंड देना है। और सेकेंड अगर मान लीजिए आपको इसमें भी लिखे और इसमें भी लिखाया, इसमें भी लिखाया, तो आप लिखते रहिएगा। अगर इसमें भी सेकेंड है तो आपको सेकेंडे लिखना है। और पेज नंबर अगर मान लीजिए पचमा है तो यहाँ पचमा लिखना है, समझ गए। तो पेज नंबर कैसे लिखाएंगे हम आपको बता देते हैं। जैसे मान लीजिए आप एक लिख रहे हैं, दो लिख रहे हैं, तीन लिख रहे हैं, चार लिख रहे हैं, पाँच लिख रहे हैं। मान लीजिए पेज है आपको एक दो तीन चार पाँच छः सात, आपको पहले तो कॉपी के पूरे पेजिंग कर लेना है इस तरीके से। अगर मान लीजिए आप फर्स्ट परियोजना एक दो तीन, एक दो तीन, यानी एक दो तीन पेज में लिखे हैं, तो आपको फर्स्ट परियोजना इसमें लिखे हैं तो आपको लिखना है जो यहाँ है ना पेज नंबर, तो आपको लिखना है एक से तीन, समझ गए। अगर सेकेंड लिखे हैं चार से सात में, तो आपको सेकेंड में लिख देना है चार से सात, समझ गए। क्या लिखना है, चार से सात। तो इस तरीके से आपको लिख देना है। अगर मान लीजिए थर्ड लिखे और थर्ड है आठ नौ दस में, तो लिखेंगे थर्ड में आठ से दस, समझ गए। इस तरीके से आपको इसमें लिखना है।
पेज नंबर में। ध्यान रखिएगा यह फर्स्ट, यहाँ तक फर्स्ट है, ये फिर सेकंड के लिए, थर्ड के लिए है, कुल जितना दिया हो उतना आप लिख सकते हैं, समझ गए। और इसमें जरूर लिखिए, अगर मान लीजिए फर्स्ट में लिख लिए है, फिर सेकेंड में अगर आप लिखे बुद्धि परीक्षण तो इसमें दीजिए बुद्धि परीक्षण। हिंदी इंग्लिश दोनों लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए। और हाँ, डेट ऑफ सबमिशन आप छोड़ दीजिएगा और रिमार्क भी छोड़ दीजिएगा। तो आपको अब समझ में आया कि नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आपको जो भी प्रॉब्लम हो आप बता सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको ज़रूर समझ में आया होगा और समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में अपने दोस्तों का शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।